आज मुझे थोड़ा सा दुख हुआ, कुछ दुकानों के सामने मैंने देखा कि इतनी भीड लग गई, भगदड मच गई, इससे किसका नुपसान हो रहा है, आप ही बिमार पड़ोगे, आप सोच के देखो कि अगर आप उस भगदड में थे और उसमें दो-चार लोगों को म क्तनी करें, अब हैं सोचल डिस्टनसिंग पूरी फॉलो करें गया, आपके लिए कह रहा हूँ, आपकी सेहत के लिए कह रहा हूँ, आपके परिवार की खुशी के लिए कहरा हूँ, पCrक dette खुली हुई है, कल भी खुलेगी पर्सों भी खुलेगी, तो इस तरह से भगदड करने की क्या जूरूरत है लेकिन अगर कहीं पे अब हमें पता चला कि सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो नहीं हो रही ठीक चीज़े नहीं चल रहे तो फिर हमें उस हेरिया को सील करना पड़ेगा फिर जो हमने रियायते दी हैं वो रियायते हमें वापस लेने पड़ेगा मेरे प बहुत बड़े-बड़े काम करके दिखाया है सबसे बड़ा काम तो पिछले पांस साल में दिल्ले के लोगों ने परके दिखाया था जब डेंगो को हराया था आप लोगों ने दस हफते, दस बजे, दस मिनट प्रोग्राम किया था और डेंगो को हराया था पिछले साल देड़ हजार केस हुए थो और एक भी मौती हो थी दिल्ली के में गजब का काम करके दिखाया था अब हमें करोना को हराना है जिंदगी बर तो लॉकडाउन में नहीं जीना ना ऐसे लॉकडाउन कब तक चलेगा करोना को हराएंगे तभी तो लॉकडाउन खतम होगा अभी दिल्ली के अंदर कुछ गतिविद्या शुरू ही है अब धीरे धीरे जब करोना को हराएंगे तो दिल्ली को और खोला जाएगा फिर और खोला जाएगा दिल्ली में और एक्टिविटिज शुरू की जाएगा तो अब अपने को कोरोना को भी हराना है और मिलके हरा सकते हैं बस तीन चीज़ों का ख्याल रखना है हर हालत में मास्क पहन के रखना है जब भी आप घर से बाहर निकलते हैं कसम खालों के मास्क पहने बिन आप घर से बाहर निकलते हैं दूसरी चीज सोशल डिस्टेंस है आपको सबस्ifiable ist दोसे कम 2-3 फोसिषिए नहीं जाएं किसी भी हाला के खाल्य जाना नहीं तो तीसरी चीज अपने हाथ हर आधे-धे हुंटे में हाथ धोलो साबुन दोलो सैनिटाइज कश дан शेनीटाइजर से हथ साफ करके लो यह 3 चीजों का ख़े क्यांयगे अगर इन तीन चीजों का हम ख्याल रखते हैं, तो आप दो करोना से बच्चे होगा। आपको करोना होगा की नहीं होगा, यह 90% आपके उपर निर्भर करता है। अगर आप इन तीन चीजों का ख्याल रखेंगे, तो करोना आपको नहीं होगा।